हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ संडे को हर घर में बनने वाला rajma recipe. Most of the सभी का फेवरेट होता है rajma राइस। तो rajma को बनाने के लिए मैंने सबसे पहले अपना rajma देखिए रात को भिगो कर रख दिया था। अगर मैं सुबह rajma बनाती हूँ तो रात को भिगो देती हूँ और अगर शाम को बनाती हूँ तो सुबह भिगोती हूँ। इसे फूलने के लिए चार से पाँच घंटे चाहिए। तो अब हम अपने rajma को बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने कुकर ले लिया है। कुकर में अपने rajma को डालकर उसमें मैंने डेढ़ चम्मच नमक डाल दिया है और अब अच्छे से ढक्कन बंद करके उसमें दो सीटी लगाने के बाद मैं गैस को बिल्कुल सिम कर दूँगी और आधे घंटे तक बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर इसे पकने दूँगी। अब मैं मसाले की तैयारी कर लेती हूँ। तो मैंने देखिए मोटे मोटे पीस में टमाटर काट लिया है। मैं इसमें लहसुन प्याज नहीं डालती हूँ। टमाटर को हल्का सा फ्राई कर लूँगी और इसके बाद इसका पेस्ट बना लूँगी। देखिए मैं rajma में लहसुन प्याज नहीं डालती हूँ क्योंकि प्याज से थोड़ा मीठापन आता है और वो मुझे पसंद नहीं है। तो और मेरे घर में लड्डू गोपाल भी हैं तो लड्डू गोपाल का भोग लगता है, इसलिए मैं प्याज बहुत ही कम सब्जियों में यूज करती हूँ। अब देखिए हमारा टमाटर पक गए हैं तो अब मैं इसका पेस्ट बना रही हूँ हैंड ग्राइंडर की हेल्प से। आप चाहें तो मिक्सर में भी पीस सकते हैं। देखिए rajma मेरा बॉईल हो गया है। अब इसे अच्छे से इस तरीके से थोड़ा सा फोड़ लेंगे जिससे कि हमारा रेशा गाढ़ा हो जाए। देखिए मैं rajma को तब तक उबालती हूँ जब तक वो बिल्कुल घुटा सा ना हो जाए। अब एक कढ़ाई में मैं सरसों का तेल चढ़ा लूँगी और ये मैंने ले लिया है थोड़ा सा krri ptta, लंबा लंबा काट के adrk और बीच से लंबी लंबी काट के दो hari mirch. और देखिए मेरे टमाटर का पेस्ट तैयार हो गया है। अब मैं कढ़ाई में तेल गर्म होने के बाद हल्का सा jeera डाल दूँगी। jeera चटकने के बाद इसमें मैं तेज़ पत्ता, adrk और hari mirch डाल दूँगी। इसके बाद इसमें टमाटर का पेस्ट डाल दूँगी और अच्छे से चलाते हुए इसमें फिर सारे मसाले ऐड कर दूँगी। ये मैंने नमक डाल दिया है, ये हल्दी, ये dhaniya powder और अब डाल दूँगी मैं इसमें heeng. ये मैंने heeng डाल दी है। अब अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अगर आप लाल मिर्च खाते हैं तो लाल मिर्च डाल दीजिए। मैं लाल मिर्च यूज नहीं करती हूँ डेली के खाने में, तो इसलिए नहीं डालती हूँ। और जब तक हमारा मसाला चिकनाई नहीं छोड़ दे तब तक उसे पकाइए। देखिए मेरा मसाला चिकनाई छोड़ दिया। अब मैं इसमें हल्का सा पानी डाल दूँगी। अब ये अच्छे से पक गया है मसाला, तो इसमें rajma डाल दूँगी। Rajma डालने के बाद इसे अच्छे से चलाते हुए, ये देखिए मैंने पानी इसमें ज़्यादा डाला है क्योंकि चावल के साथ थोड़ा पतला rajma अच्छा लगता है और रखने के बाद ये थोड़ा सा ऐंठ जाता है, टाइट हो जाता है, इसीलिए। अब इसे मैं खुला करके ही पका लूँगी दस मिनट के लिए और उसके बाद मेरा rajma हो जाएगा तैयार। तो ये मेरे rajma bnane ka tarika है। आप सभी को मेरा तरीका कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा वीडियो को। तो ये मेरी आज की लंच की थाली तैयार है। अब इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेती हूँ। कल फिर मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। Thank you so much.